तो आज हम देखने वाले हैं विंडो सर्ट कोर्ट की जैसा कि आपको पता है कि हमने अपने पहले वीडियो में सर्ट कोर्ट की के पहले वीडियो में हमने कवर किया है अब आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि विंडो बटम होता कौन सा है तो यहाँ पे हमारे पास एक कीबोर्ड का इमेज है तो यह देखे सबसे पहले वीडियो में जो पहला हमारा वीडियो है चैनल पर आपको मिल जाएगा आप वहाँ पर जाके देख लिजिए उसमें ह सबसे जादा यूज होने वाला है विंडो बटम अब देखिए यह जो बटम है इसके उपर आइकन बनी हुए हुई है विंडो का तो इसका नाम है window key तो जब भी हम window key बोले आपको ये वाली बटम को दमाना है तो आईए सबसे पहले हम देखते हैं अपना पहला sort code की तो हमारा पहला sort code की है window key plus R आप अगर प्रेस करते हैं तो आपका run menu open हो जाएगा आईए प्रेस करके हम देखते हैं window key plus R जैसे मैंने प्रेस किया हमारा run menu open हो गया अब यहाँ पे आप कोई भी operation जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा C L A C जैसे calculate लिखा तो यहाँ पे आपका OK करने के बाद calculator यहाँ पे खुल जाएगा ठीक है अब फिर से मैं window R करता हूँ ठीक है यहाँ पे मैं लिखता हूँ note pad ठीक है note pad जैसे मैंने लिखा और OK किया यहाँ पे देखी हमारा note pad खुल गया फिर से मैं window R प्रेस किया और उसके बाद मैं लिखूंगा C तो यहाँ पे आपका C drive खुल जाएगा तो यह इसका यूज होता है तो इसका आप यूज कर सकते हैं window प्लस R का यह अब हम देखते हैं कि हमारा अगला search code की क्या है वो है window की प्लस E इससे हमारा explorer खुल जाता है तो आईए हमने प्रेस किया window E ठीक है तो यह देखिए हमारा file explorer यहाँ पे खुल गया तो आप इसका यूज कर सकते हैं अब next अपने search code की पे जाते हैं alt plus tab इससे क्या होगा कि आपने जितनी सारे window कोली होंगी उनके बीच में आप switch कर सकते हैं आईए हम देखते हैं यह कैसे काम करता है सबसे पहले मैं alt दबाऊंगा और उसके साथ ही मैं दबाने वाला हूँ tab देखिए इतने सारे window खुली हुई है तो अब जो window मुझे खोलना है उस पे जैसे मैं click करूंगा वो window खुल जाएगी मान लेजिए अभी यह वाली window जिस पे हम है यही खोलना है तो इसके उपर मैंने click किया यही window खुल गई अगर आपको कोई दूसरा खुलना है तो आप जिस पे click करेंगे वो खुल जाएगी मान लेजिए इस पे यह खोलना है तो यह खोल दिया ठीके फिर से जिस पे हम थे अगर वाही वाली window खुलना है तो edit plus tab को मैंने press किया और उसके बाद मैं click करूँगा powerpoint पे और यह वाली हमारी window खुल गई खिर से तो इसमें आप window के बीच में switch कर सकते हैं तो आएए अप अगला set quote की देखते हैं क्या है वो है control plus shift plus eac ठीक है तो इससे आपका task manager खुल जाएगा आए हम press करके देखते हैं control shift eac जैसे हमने press किया यहाँ पे task manager खुल गया यहाँ पे कौन कौन से application चल लाएं वो सारी चीज़े यहाँ पे दिखा देके यहाँ पे आपका laptop का performance दिखा देगा कि यहाँ पे आपको यहाँ पे मिल जाएगी तो इसकी help से आप बहुत ही जल्दी task manager खुल सकते हैं तो अब हमारा अगला cert court की क्या है आए उसको देखते हैं window की plus d अब इससे क्या होगा कि hide करने का यह काम आता है तो आए हम इसको practically देखते हैं तो मैंने जैसे window प्लस depressed क्या यह देखिए वो अली window के आउई hide हो गई ठीक है चलिए फिर से हम उसको खोल देते हैं अब अगला अपना cert court की पे हम जाते हैं यह है window की plus ptrs की end ठीक है तो इससे क्या होगा कि screen sort आप ले सकते हैं तो मैंने window वाली बटम को दबाया और उसके साथ ही सबसे last में आप देखेंगे उपर सबसे top के उपर आप देखेंगे सबसे top वाली लाइन में तो वहाँ पर delete के बाद होगा prt sc यह सबके laptop में अलग-अलग हो सकता है तो जैसे मैंने इस पर click किया तो हमारे screen sort हमने ले लिया ठीक है अब screen sort लेने के बाद हम जाएंगे अपने screen sort वाले section में और आपको दिखाएंगे यह screen sort ठीक है आप यही से देख लीजिए quick action यह देखिए यह screen sort यहाँ पर आगए ठीक है तो अगर आपको screen sort लेनी है तो आप यह search court की का यूज करके बहुत ज़्दे screen sort ले सकते हैं अब आईए हम अपने अकले search court की पे जाते हैं और वो है window plus x इससे क्या होगा quick link menu open हो जाएगी आईए यह बहुत जादा important है सबसे पहले इसको practically देखते हैं तो मैंने जैसे प्रेस किया अब क्या होगा यह देखिए यहाँ पे सारे link menu open हो गया ठीक है open feature, mobility center, power option, event viewer, system, device manager इस पे किसी पे भी click करके आप window power sale, task manager, setting, file explorer, search run आप कोई भी खोल सकते हैं ठीक है जैसे मानलो मुझे खोलना है क्या task manager इस पे मैंने click किया हमारा task manager open हो गया मानले जिए मैं फिर से इसको प्रेस करता हूं window plus x और मानले जिए मुझे disk management खोलना है तो यह मैंने open कर लिया तो यहां से हमारा disk management open हो गया तो ऐसे आप बहुत ही जल्दी अपना action perform कर सकते हैं आपका बहुत चाया time भी बचेगा तो आएए अब हम अपना अगला search court की देखते हैं तो वो है window key plus up arrow इससे क्या होगा कि जो हमारी window होती है वो maximize हो जाती है और इसके बिलकुल opposite में होता है window key plus down arrow इससे हमारा window जो होता है वो minimize हो जाता है तो आईए अब हम इसको practically देखते हैं तो सबसे पहले मैं बाहर चला जाता हूं यह देखिए window plus down arrow में प्रेस किया यह देखिए minimize होगा window plus up arrow में प्रेस किया यह देखिए maximize हो गया तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि यह कैसे काम करता है तो आज के वीडियो में बस हम इतना ही रखने वाले हैं अब आगे आने वाले वीडियो में हम और जादा सौट कोर्ट की लेके आने वाले हैं जिसमें आपको बहुत ज्यादा मज़ा आएगा तो अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूलना बहुत बहुत धन्यवाद